कहते हैं कि प्यार कोई सीमाएँ नहीं जानता, कोई उलझने नहीं जानता। मोहब्बत की तो अपनी एक अलग जुबां ही होती है और चाहे कितनी भी मुश्किलें रास्ते में क्यों ना आ जाए, अगर मोहब्बत सच्ची है तो उसे अपनी चाहत की मंजिल मिल ही जाती है। कुछ ऐसा ही Bihar में हुआ है। नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूँ सांत्वना आपके साथ। Bihar के सीतामढ़ी जिले से एक बेहद ही चौंकाने वाला और अनोखा मामला निकलकर सामने आया है, जहाँ जिस लड़की के किडनैपिंग केस में लड़का बीते कई महीनों से जेल की रोटियाँ तोड़ रहा था, उसी लड़की की मांग उसने हाथ में हथकड़ी पहनकर भर दी और इस शादी का गवाह पूरा प्रशासन बना, वहाँ के लोग बने। क्या है ये पूरा माजरा? आखिरकार इस लड़के ने क्या सचमुच उस लड़की की किडनैपिंग की थी, और अगर किडनैपिंग की थी तो उस लड़की से शादी कैसे हो गई? लड़की ने रजामंदी कब दी? सारा माजरा बताते हैं आपको। दरअसल सीतामढ़ी में शादी का एक अनोखा मामला सामने आया है, जहां कोर्ट के आदेश पर पुलिस अभिरक्षा में एक प्रेमी युगल की शादी कराई गई है। दरअसल प्रेमी अपनी प्रेमिका के अपहरण के मामले में जेल में पिछले साल 2022 के 6 नवंबर से बंद है। इसी दौरान दोनों प्रेमी युगल के द्वारा कोर्ट में शुक्रवार को व्यवहार न्यायालय के एडीजे फर्स्ट के पास आवेदन देकर शादी की गुहार लगाई गई थी, जिसके आलोक में कोर्ट ने आदेश जारी करते हुए दोनों की शादी पुलिस अभिरक्षा में कराने का निर्देश दिया। कोर्ट के निर्देश पर पुलिस आज प्रेमी को जेल से लाकर कोर्ट में पेशी करने के लिए पहुंची और दोनों को पुलिस अभिरक्षा में कराने का निर्देश दिया। पुलिस अभिरक्षा में कोर्ट कैंपस से शिव मंदिर में शादी कराई गई। इस दौरान लड़की के परिजन उपस्थित रहे। वहीं लड़की के परिजन इस शादी से इनकार करते रहे कि वो शादी में शामिल हुए भी नहीं। मिली जानकारी के अनुसार जिले के बैरगनिया थाना क्षेत्र के आशोगी गांव निवासी अमरनाथ महतो की पुत्री तेईस वर्षीय अर्चना कुमारी और नरकटियागंज के रहने वाले गोपाल प्रसाद के 28 वर्षीय पुत्र राजा कुमार का लंबे समय से प्रेम प्रसंग चल रहा था। बताया गया कि वर्ष 2016 से ही दोनों का प्रेम प्रसंग चल रहा था। इसी बीच पिछले वर्ष 2022 के 4 नवंबर को दोनों घर छोड़कर फरार हो गए, जिसके बाद उसी दिन प्रेमी राजा कुमार पर अपहरण का केस दर्ज किया गया। इस पर कार्रवाई करते हुए बैरगनिया थाना के पुलिस दोनों को बरामद कर लड़के को 6 नवंबर को जेल भेज देती है। तब से लड़का राजा कुमार जेल में ही बंद था। जेल में रहने के दौरान लड़का और लड़की दोनों मिलकर रणनीति तैयार कर रहे थे और तारीख आने के दौरान दोनों की बात हुई। फिर लड़की ने अपने परिजनों को समझाया, जिसके बाद लड़की के परिजन शादी के लिए मान गए। फिर लड़की और लड़के दोनों ने कोर्ट में आवेदन देकर शादी के लिए अर्जी लगाई। कोर्ट ने भी दोनों का बयान लेकर शादी का आदेश दिया, जिसके आलोक में शादी करा दी गई और इसकी तस्वीरें अब हम आपको आपकी स्क्रीन पर दिखाएंगे। तो जैसा कि आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं, दोनों प्रेमी युगल बेहद खुश नजर आ रहे हैं। लड़की के परिवार वाले की उपस्थिति और प्रशासन की उपस्थिति में कोर्ट के आदेश के बाद दोनों की शादी कराई गई। लड़के के हाथ में हथकड़ी जरूर थी, पर वो अपने प्यार से पीछे नहीं हटा, अपने मोहब्बत में दी गई जुबान से पीछे नहीं हटा और उसने लड़की की मांग खुशी खुशी भरी। हालांकि लड़के के परिवार वाले शादी से इनकार कर रहे हैं, जहां वो लोग इस शादी में सम्मिलित नहीं हुए, लेकिन आखिरकार दोनों की शादी हो गई, दोनों को अपने प्यार की मंजिल मिल ही गई। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही। अन्य कई खबरों के लिए हमारे साथ बनी रहे News4Nation में। नमस्कार।